namah shivaye दोस्तों, हर हर महादेव। हम रीना और Rina ki Duniya में आपका स्वागत करते हैं। और दोस्तों आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि आप सब भी खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और देखिए ये संडे का दिन का मेरा ब्लॉग है। हम नहा लिए हैं, झाड़ू पोछा हो गया है, मेरा सारा काम हो गया है और नहा लिए हैं, बाल धो कर के नहाए हैं। और दोस्तों आज संडे था तो मेरा काम बहुत पड़ा हुआ था। पड़ा हुआ मतलब कि हमको किचन में पूरा डब्बा साफ़ करना था। हमेशा सोचते थे करेंगे करेंगे पर नहीं कर पाते थे। माँ जब से गई थी तब से हम किचन नहीं, डब्बा वगैरह नहीं साफ़ किए थे। इस बार बोले राशन आएगा तो डब्बा धो करके ही हम अपने पूरे डब्बे में राशन भरेंगे। पर आज कुछ अलग ही कांड हो गया। ये देखिएगा क्या कांड हुआ है। तो हम ना मेरा चावल हम बैठा कर ही नहाने गए थे, तो पहले माड़ पसा लिए हैं और फिर अपना नाश्ता निकाल लिए हैं। बोले नाश्ता पहले कर लेते हैं और फिर खा।
देखिए दोस्तों किचन का क्या हाल हो रखा है और ये सारा सफाई अभी करना बाकी है। डब्बा डुब्बी जितना भी निकाले थे सब अभी नल पे रखे हुए हैं ताकि अभी धोएंगे। और देखिए रेक से सारा सामान जो खाली किए हैं ऐसे ही रखते गए हम और ऐसे किचन सफाई करना है मेरा।
तो आज ना सबसे पहले हम बोले खाना बना लेते हैं, क्योंकि खाना नहीं बनाने से किचन में अगर लग जाते हैं तो बहुत लेट होता है। तो हम आज खाने में बना रहे हैं बैगन और उड़द का बरी और आलू का सब्जी बना रहे हैं। और सुबह नाश्ते में चना का सब्जी बनाए थे, चना का घुगनी होता है ना वो, और पराठा बनाए थे। हस्बैंड खा लिए थे, खाकर वह चले गए थे राशन और सब्जी लेने के लिए। और हम घर में खाना बोले पहले बना लेते हैं फिर डब्बा की सफाई करेंगे। और दोस्तों ठंड बहुत था, इस वजह से हम नहीं डब्बा डुब्बी साफ़ कर पा रहे थे। अभी हम लोगों के साइड थोड़ा ठंडा कम हुआ है, मतलब कि धूप कड़ा हो रहा है तो थोड़ा दोपहर में काम कर सकते हैं, नहीं तो पहले तो पानी छूने से ही लगता था कि हाथ कितना ठंडा पड़ रहा है, तो एक्स्ट्रा काम जितना भी होता था वो छोड़ देते थे। और दूसरी बात ठंडा में दिन भी छोटा करता था, बनाते खाते ही समय निकल जाता था। तो हम यहाँ आटा लगा दिए, मतलब किचन का भी काम कर रहे हैं और इधर का भी। आज चादर वगैरह लगाना था तो एक ट्रिप हम कपड़ा धो चुके हैं जो कि तार में सारा कपड़ा बाहर डाले हुए हैं, और ये दूसरे ट्रिप में चादर वगैरह जो बचा था वो डाल दिए। और हस्बैंड आ गए हैं तो देखिए एक ट्रिप जो कपड़ा धोए थे वो सारा कपड़ा मेरा सूख चुका है। चादर वगैरह और बाकी रूम का भी डाल दिए थे और डेली का कपड़ा भी था वो सब धुल चुका है और बाकी कपड़ा मशीन में डाले हुए हैं। और देखिए सब्जी मेरा बन गया है, तो हम साथ साथ ही रोटी तावा चढ़ा के बना दे रहे क्योंकि हस्बैंड आ गए हैं, उनको बोले खाना दे देते हैं। और वो खाना खाने के बाद फिर इधर जो कपड़ा था खाना उनको देकर जो कपड़ा और मशीन में था इसको भी तार में डाल दे रहे हैं। धूप वैसे चला गया है तो फिर भी बाहर तार में डाल देने से जो सूखेगा सूखेगा, नहीं सूखने से ना रात में रूम में भी डाल देते हैं तो ठंडा का दिन है सूख जाता है कपड़ा भी, तो कपड़ा गर्म से ही सूखता है। तो ये कपड़ा डाल के फिर हम भी खाना खा ले रहे हैं क्योंकि हम खाना नहीं खाए हुए थे।
और देखिए खाना खाने के बाद ना हम थोड़ा सा रेस्ट कर लिए थे और रेस्ट करने के बाद हम ये बर्तन धो रहे हैं। सोचिए बर्तन बहुत सारा पड़ा हुआ था तो ऊपर नहीं धो पाते क्योंकि डब्बा बहुत था ना, तो हम नीचे यहाँ बैठ कर के और यहीं पे पाइप लगा लिए और सारा बर्तन डब्बा जो था वो धो बैठ कर के यहाँ पर धो लिए हैं। और धूप ना उतना अब हम लोगों का अढ़ाई तीन बजे के बाद नहीं आता है, तो बालकनी में फिर भी सारा डब्बा को डाल दिए हैं कि पानी जो है निकल जाएगा और बाकी दूसरे दिन दस बजे से सारा सामान उसमें पैक कर दें, क्योंकि रेक साफ़ नहीं हुआ था दोस्तों, रेक ऐसे ही था। जितना जल्दी जल्दी भी कर रहे थे ना तो मेरा काम जल्दी उतना नहीं हो पा रहा था, बल्कि हम काम कर रहे और एक्स्ट्रा काम भी मौका मिल रहा था तो कर ले रहे थे। तो कहीं भी सारा बर्तन जो है वो धो चुके हैं और धो करके और मतलब मेरा पूरा काम अभी का सुबह वाला सोचिए फिनिश हो गया, डब्बा डुब्बी भी धुल चुका, पर डब्बा नहीं सूखा है बोल के राशन नहीं खाली किया। और ये शाम हो गया, दिया बत्ती के बाद का टाइम का है, तो अभी चावल जो था वो ड्रम में डाल रहे।
और देखिए दोस्तों, मेरा ये नल ना अभी टूट गया था कैसे, और पूरा पानी पूरा देखिए किचन में भर चुका है, आप देख सकते हैं पूरा पानी भर गया और पूरा इधर भी पानी देखिए आ गया है सारे हॉल में भी। इतना दिक्कत हो गया, मेरा काम बढ़ गया, सोचे भी नहीं थे कि ऐसा होगा। और हमने राशन अभी लाए थे, वही राशन बोले कि पूरा सजा देते हैं, आधा डब्बा डुब्बी तो धो दिए थे और बोले राशन लगता पूरा नदी बन गया है। देख सकते हैं पूरा पानी कैसे इधर आ रहा है।
और देखिए दोस्तों नल ना अचानक से टूट गया हम लोगों का। देखिए पानी कैसे पूरा जब हॉल से हॉल में पानी आ गया और इधर पानी खुल के साइड दीवार में जा रहा था तो पता नहीं चला हम लोगों को उधर रूम में कि नल खुल के फट के पानी ऐसे आ रहा है और पूरा पानी ना किचन में भर गया, इधर हॉल तक आ गया था। जब हॉल में आया तब नज़र गया। और हम खाना खा रहे थे, खाना खा मतलब रात का हम लोग का खाना हो चुका था। हम बोले खाना खाने के बाद ही किचन का स्लैब वगैरह साफ़ करते, स्लैब वगैरह सब ऐसे ही देखिए पड़ा और सब में पानी जाके भर चुका था। मतलब आज मेरा काम सुबह नहीं पता कैसा दिन था, बहुत ज़्यादा ही बढ़ गया था। फिर रूम में चादर वगैरह जो हटाए थे धोने के लिए कुछ भी किए नहीं थे, जगह पे नहीं, कपड़ा भी नहीं रखे थे, चादर भी नहीं किए थे, क्योंकि आज पूरा दिन ही बिजी ही निकल गया मेरा। हस्बैंड को सोना था, बोले बेड जल्दी से लगाने के लिए, तो फिर जल्दी से कपड़ा हटाकर बोले पहले इनको बेड लगा देते हैं फिर हम किचन साफ़ करेंगे। क्योंकि किचन देखकर ही नहीं लग रहा था कि साफ़ हो पाएगा, मतलब मन तो नहीं हो रहा था कि साफ़ करके सोएँ, पर सुबह ड्यूटी था ना इनका, तो हमको रात में ही सारा किचन साफ़ करना पड़ा। नल में ये क्या किए थे कि पाइप मोटा सा लोहा एक ठो डाल दिए थे, जिसकी वजह से पानी बंद हो गया था, पर हल्का हल्का चू ही रहा था। हस्बैंड को उधर बेड लगा दिए, वो चले गए सोने, और फिर हम इधर किचन समेटने आ गए। और दोस्तों आदत है नल से पानी लेकर काम करें, देखिए कितना पानी स्लैब में भी भर चुका था, पर यही था कि हम लोग खाना खा लिए थे।
तो वो उधर सोने गए, हम इधर आकर के अपना किचन साफ़ करने लगे। और दोस्तों नल से पानी लेकर काम करते हैं ना तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा पानी में काम ही नहीं हो रहा था। तीन बाल्टी हम बाथरूम से पानी लाए थे, तब अपना ये किचन साफ़, पहले इसका पानी पूरा जो था ऐसे ही निचोड़ निचोड़ के बेसिन में डाले हैं, फिर इसको साफ़ किए, फिर तीन बाल्टी पानी ला करके तब हम यहाँ नीचे बैठ करके सारा बर्तन धोए थे, ताकि सुबह मेरे को आराम होता, इनका नाश्ता बनाते समय मेरे को लफड़ा नहीं उतना होता। और आज संडे था ना तो संडे के दिन मिस्त्री लोग भी कंप्लेन करने से नहीं मिलता, नहीं आ पाता। हम लोग तो कंपनी में ही कंप्लेन करते हैं, कुछ भी होता है तो वो आके बना देता है। तो अब मंडे सुबह होता तभी मिस्त्री आता आठ बजे के बाद, तो अब तक तो किचन ऐसे बिखरा रहता तो अच्छा नहीं लगता, तो इसीलिए बाथरूम से ही पानी ला ला करके पूरा साफ़ किए और यहाँ रात में पूरा सफाई करके ही फिर हम सोने गए थे। सुबह उठे तो फिर अब किचन छू ही नहीं रहा है डर से, और देखिए डब्बा डुब्बी रेक ऐसे ही पड़ा रह गया, कुछ हम सफाई नहीं कर पाए थे क्योंकि रात में इतना लेट हो गया था तो फिर किचन भी गीला था। ये सुबह का ब्लॉग है दोस्तों, सुबह हो गया है और अभी मिस्त्री आया, तब तक हम बेड लगा ही रहे थे तब मिस्त्री आ गया यहाँ पे। तो फिर बोले कि अब पहले नल उल बन जाए ताकि दूसरा काम फिर करेंगे। मिस्त्री आ कर के और उधर वो काम कर रहे थे, इधर हम जल्दी जल्दी बेड भी ठीक कर रहे थे ताकि समय को बर्बाद ना करे और जल्दी जल्दी काम करे, क्योंकि राशन हम अभी भी नहीं सजा पाए थे। दूध वाला उसी बीच आया, दूध लिए और कपड़ा तह लगा रहे हैं। और दोस्तों देखने से लग रहा हम आठ मिनट का ही वीडियो बनाए, पर ये बहुत समय लिया है मेरा आज। तो चलिए हम अपना ना ब्लॉग ज़्यादा देर इधर बोले सुबह का मॉर्निंग का थोड़ा साफ़ सफाई कर देते हैं और आज भी हम राशन नहीं सजाएंगे, पहले ये सब काम करके काम जो एक्स्ट्रा बढ़ा वो देखेंगे और राशन सजाने वाला ब्लॉग भी बहुत जल्द आप लोग के सामने लेकर के आएंगे। और जा रहे झाड़ू पोछा करके और फिर हम नहा लेंगे अपना, नहा कर पूजा वूजा करेंगे। देखिए रूम ठीक हो गया, अपना झाड़ू पोछा कर रहे हैं और फिर नहा के पूजा करेंगे। और दोस्तों आप लोग को मेरा ब्लॉग पसंद है तो please like comment share subscribe ज़रूर करिएगा। हर हर महादेव, आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो।